नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ओनली pcs पे। देखिए, इसमें हम लोग Polity यानी भारतीय संविधान की जो है उसकी प्रारंभिक परीक्षा का ये कैप्सूल है, ये सेकंड पार्ट है हमारा। तो इसमें हम लोग प्रारंभिक परीक्षा को फोकस करते हुए uppcs pre 2019-20 और Lower pcs 2019 और आपके 65th BPSC जो होने वाला है उन सब के लिए ये इम्पोर्टेंट है। प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से कोई भी चीज़ इसमें छोड़ी नहीं गई है। घटना चक्र, लक्ष्मीकांत और इत्यादि इन सबके सोर्सों का इस्तेमाल करके इसको कंपाइल किया गया है। तो ये सार है, आपको छोड़ना नहीं है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है पीटी के दृष्टिकोण से। चलिए शुरू करते हैं। और जो लोग नए हमसे जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें नीचे रेड बटन को दबा के। देखते हैं इसमें संविधान सभा से स्टार्ट करते हैं। इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है ये, पहले ही बता चुके हैं हम लोग। संविधान सभा की मांग, बात करते हैं पहले संविधान सभा क्या होती है। देखिए, किसी भी देश की राजनीतिक व्यवस्था को चलाने के लिए कुछ नियमों की ज़रूरत पड़ती है। वही नियम एक दस्तावेज के रूप में जब इकट्ठे होते हैं तो उन्हें संविधान बोला जाता है। अब वो नियम जो संविधान होता है उसे बनाता कौन है, तो बना, बनाने का दायित्व जो है या तो देखिए किसी एक व्यक्ति को दे दीजिए, जैसे पुरानी सिस्टम में होता था, राज, राजतंत्र में राजा के पास सारे अधिकार थे तो राजा बना देते थे नियम, तो उनके संविधान अलग चलते थे, है ना। बाकी वहाँ संविधान शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया था, लेकिन कानून वगैरह उनके भी होते थे। अब बात ये, यहाँ पे जब लोकतंत्र में जनता का शासन होता है तो अधिकार ये जनता को ही देना चाहिए ना कि ऐसी संविधान का निर्माण कौन करे, जनता करे। तो उसी सभा को यानी कि जनता चुनती है। अब सारी जनता तो इकट्ठा करके मिलके मतलब बना नहीं सकती है, तो जनता क्या करती है, उसमें अपने प्रतिनिधि चुनती है और वो प्रतिनिधि क्या करते हैं, वो जनता की प्रतिनिधित्व करते हैं और संविधान सब का निर्माण करने के लिए इकट्ठे होते हैं। उसी इकट्ठे होने वाली जगह को, उन्हीं लोगों को, प्रतिनिधियों को संविधान सभा बोला जाता है, जो कि संविधान का निर्माण करते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गई हमारी इसकी मांग। बात करते हैं मांग की। अब इसमें क्या-क्या है। सबसे पहले भारतीय संविधान में सब सर्वप्रथम कहाँ पे मांग की गई भारतीयों की ओर से, तो ये की गई थी रांची में 1934 में की गई थी और ये स्वराज पार्टी ने की थी, ये याद रखना है आपको फैक्ट। और 1934 में ही संविधान सभा की के गठन पर विचार जो दिया था वो था एम एन रॉय को द्वारा दिया गया था, जो कम्युनिस्ट लीडर थे एम एन रॉय, ठीक है ना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट इसमें है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से भी आधिकारिक रूप से संविधान सभा की मांग जो की गई थी वो 1935 में की गई थी। कब की गई थी? 1935 में। और कुछ जान लेते हैं इसके बारे में एक्स्ट्रा फैक्ट। इसके बाद देखिए एक फैक्ट इसमें ऐड नहीं किया गया। 1938 में क्या हुआ था कि जो हमारे नेहरू जी थे उन्होंने क्या किया कि संविधान निर्माण के हेतु एक विचार दिया था कि ये संविधान निर्माण वयस्क मताधिकार के आधार पर होना चाहिए, जिसको कि ब्रिटिशों की तरफ से इसे सैद्धांतिक रूप से मान लिया गया था 1940 में। और 1940 में इसी विचार को मानने के लिए इसको बोला जाता है अगस्त प्रस्ताव, ठीक है ना। तो ये अगस्त प्रस्ताव के नाम से जाना गया। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं कि ब्रिटेन द्वारा सर्वप्रथम संविधान के निर्माण का जो प्रस्ताव दिया था वो किसमें दिया था? तो ये क्रिप्स मिशन में दिया था, 1942 में जो आया था क्रिप्स मिशन, मुस्लिम लीग ने इसे अस्वीकार कर दिया था। क्या किया था? मुस्लिम लीग ने इसे अस्वीकार कर दिया था। ये फैक्ट भी आपको याद रखना। और साथ ही साथ संविधान सभा का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधिक निर्वाचन के आधार पर गठन किया गया। ये किसके आधार पर किया गया था? कैबिनेट मिशन योजना जो आई थी भारत में 1946 में। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है यहाँ से, कैबिनेट मिशन योजना में कौन-कौन व्यक्ति शामिल थे? क्या ये, ये पहले एक तो यही थे क्रिप्स जो 1942 में आए थे, ठीक है ना, और कौन थे आपको बताना है। चलिए हम ही बता देते हैं यहाँ पे। एक तो थे अलेक्जेंडर, कौन थे? अलेक्जेंडर, और एक थे पैथिक लॉरेंस, पैथिक लॉरेंस जो कि इस इसके अध्यक्ष भी थे इस कैबिनेट मिशन के, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है, यहीं से नींव रखी थी कैबिनेट मिशन से ही संविधान बनाने की। तो कैबिनेट मिशन में देख लेते हैं जो 1946 में आया था, इसमें क्या-क्या प्रावधान थे। संविधान सभा, इन्होंने कहा संविधान सभा निर्वाचित हो, होनी थी, इसके द्वारा प्रांतों का प्रतिनिधित्व जनसंख्या के आधार पर होना था। प्रत्येक 10 लाख पर एक सीट निर्धारित कर दी गई थी इसके लिए, ठीक है ना, कि 10 लाख की जनसंख्या पे एक सीट यानी एक व्यक्ति जीत के संविधान सभा में जाएगा। वहीं संविधान सभा की कुल जो सदस्य संख्या थी वो कितनी थी? 389 निर्धारित की गई थी। इस 389 में दो सौ छियानवे सीटें जो थी वो ब्रिटिश भारत के लिए थी और तिरानवे सीटें किसके लिए थी? देसी रियासतों के लिए थी। इनका, इनका निर्वाचन होना था, ये मनोनयन होना था। आपको पता है उस समय भारत दो पार्टों में विभाजित था। एक तो वो जिसपे कि ब्रिटिश राज करते थे, ब्रिटिश हुकूमत डायरेक्ट यहाँ पे शासन करती थी। एक थी रियासतें जो कि इस पोर्शन पे नीतियां तो इनकी चल, नीतियां तो इनकी भी थी ब्रिटिशों की, लेकिन ये आंतरिक मामलों में ये स्वतंत्र थे देसी रियासतें काम करने के लिए। अब जब संविधान सभा बन रही है तो उसमें संविधान बनेगा तो इस पूरे भारत के लिए ही बनेगा। अब इन्होंने जब ब्रिटिशों ने अपना क्षेत्र तो दे दिया कि आप इसके लिए तो फ्री हैं, बाकी इनसे समझौता कर लीजिए, तो इनके लिए ये बात हुई देसी रियासतों के लिए तिरानवे सीटें रखी गई और इनका फिर निर्वाचन के लिए इन्होंने मना कर दिया कि हम यहाँ से अपने यहाँ से निर्वाचन नहीं होने देंगे, नहीं तो हमारा जो वर्चस्व है वो ख़त्म हो जाएगा। तो इन्होंने कहा हम मनोनयन के आधार पर अपने प्रतिनिधि भेजेंगे, लेकिन इन्होंने शुरुआत में नहीं भेजे थे। अब ये इनको कौन भेजता था? तो जो देसी रियासतों का प्रमुख होता था, राजा हो या नवाब हो, वही इसे इन्हें नॉमिनेट करते थे, मनोनयन इनका करते थे। अब इसमें जब इलेक्शन होता है दो सौ छियानवे सीटों में, इलेक्शन से पहले ये जान लीजिए कि ये भी दो सौ छियासठ सीटें बटी हुई थी, किसमें दो सौ बानवे सीटें ग्यारह गवर्नरों के प्रांत में बटी हुई थी। उनका चयन कहाँ से होना था? ग्यारह प्रांतों से, ठीक है। और चार सीटों का चयन कहाँ से होना था? तो चार मुख्य आयुक्तों के, आयुक्तों के प्रांत से होना था। तो ये सीटें इस तरीके से बटी हुई थी। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट है इसमें आगे देखिए, संविधान सभा के लिए चुनाव जब होता है तो ये जुलाई अगस्त 1946 में चुनाव हो जाता है। उसके आधार पर ब्रिटिश भारत के लिए कितनी सीटें आवंटित की गई थी? दो सौ छियानवे। इनके चुनाव में 208 सीटें जो जीतती है कांग्रेस और तिहत्तर सीटें जीत जाती है मुस्लिम लीग और 15 अदर्स में आ जाती हैं, जैसे छोटे समूह और स्वतंत्र सदस्यों ने 15 सीटें जीती। अब देसी रियासतों ने ये आपको याद रखना है कि संविधान सभा में भाग नहीं लिया था और संविधान सभा अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित थी। अप्रत्यक्ष रूप से कैसे निर्वाचित थी तो वो जान लेते हैं, क्योंकि राज्यों की जो विधानसभाओं का उपयोग इसमें किया गया था कि जनता ने राज्यों की विधानसभाएं के जो सदस्य चुने थे उन्हीं लोगों ने फिर क्या किया था, इस संविधान सभा के सदस्यों को चुना था। तो अप्रत्यक्ष रूप से ये संविधान सभा निर्वाचित हुई थी और निर्वाचक जो मंडल था इसके रूप में इसने काम भी किया था। ये ये सारी चीज़ें इसके हो गई अप्रत्यक्ष निर्वाचन की। और प्रत्येक प्रांत की सीटों को तीन प्रमुख समुदायों में बांट दिया गया। कौन कौन से? मुस्लिम, सिख और सामान्य। इन दोनों को छोड़ के बाकी सब सामान्य में आ गए थे। और निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर हुआ था और 1935 के अधिनियम के अनुसार मताधिकार जो था वो कर, शिक्षा और संपत्ति के आधार पर सीमित था, ऐसा नहीं था सार्वभौमिक था, सभी को नहीं दिया गया था, कर, शिक्षा एवं संपत्ति के आधार पर सीमित था। नेक्स्ट बात करते हैं संविधान सभा की बैठक है। तो देखिए बैठकों में क्या, पहली बैठक जो हुई इलेक्शन होने के बाद, जुलाई अगस्त में इलेक्शन हो गया और उसके बाद 9 दिसंबर को ये संविधान सभा गठित होकर पहली मीटिंग होती है। और पहली मीटिंग में अध्यक्ष का क्वेश्चन उठा तो अध्यक्ष स्थायी तौर अस्थायी तौर पे रखने पड़े डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को। और इसके 207 इसमें सदस्यों ने भाग लिया था पहली बैठक में। दूसरी बैठक 11 दिसंबर 1946 को होती है और स्थायी सदस्य चुने जाते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और उपाध्यक्ष चुने जाते हैं एच एच सी मुखर्जी, ठीक है, वो भी याद रखना है आपको। तीसरी मीटिंग में 13 दिसंबर 1946 को होती है और उद्देश्य प्रस्ताव इसमें पेश किया जाता है किसके द्वारा? जे एल नेहरू जी के द्वारा। और कब ये स्वीकार किया जाता है? तो ये किया जाता है स्वीकार 22 जनवरी, एक सेकेंड, 22 जनवरी 1947 को स्वीकार कर लिया जाता है। और संविधान सभा के उपाध्यक्ष की हम बात कर चुके हैं, एस सी मुखर्जी थे। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग आगे है इसमें कि संविधान सभा के निर्माण में जो कुल समय कितना लगा था, तो ये भी क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लेता, लेकिन बहुत पुराना हो चुका है। तो दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन, लगभग साठ देशों के संविधान का अध्ययन करके इस पे काम किया गया था। कुल ग्यारह अधिवेशन हुए थे इसके और एक सौ पैंसठ दिन में ये अधिवेशन पूरे हुए थे। और ग्यारहवें अधिवेशन के अंतिम दिन यानी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को अंगीकृत किया गया था। और ग्यारहवें अधिवेशन के अतिरिक्त संविधान सभा एक बार फिर से पुनः वहाँ पे क्या संवित होती है, कब? 24 जनवरी 1950 को, जब सदस्यों द्वारा इस संविधान पर हस्ताक्षर किए जाते हैं तब एक बार और संवित होती है। और इसके संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संवैधानिक सलाहकार आप भी जानते हो, बी एन बी एन राव थे, पूरा नाम था बेनेगल नरसिंह। 26 नवंबर उन्नीस उनचास को भारत के लोगों द्वारा संविधान को क्या किया गया, अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया गया था। और 26 जनवरी 1950 को संविधान पूर्ण रूप से लागू हो गया था। और संविधान सभा में कुल महिलाओं की संख्या कितनी थी, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पंद्रह थी। और संविधान सभा और संविधान के लिए दिए गए प्रमुख विचारों को देख लेते हैं। ग्रेनविल ऑस्टिन, ग्रेनविले ऑस्टिन यानी जी ऑस्टिन भी बोलते हैं शॉर्ट में, इन्होंने क्या कहा था कि संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत थी, यानी सब कुछ कांग्रेस थी उस समय, इनका मतलब ये है कि एन ए पालकीवाला ने प्रस्तावना के संबंध में कहा था कि प्रस्तावना को भारत संविधान के परिचय पत्र की संज्ञा इन्होंने पालकीवाला ने दी थी। तो अभी तक ये क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, आगे पूछा जा सकता है। संविधान सभा द्वारा दिए गए अन्य कार्य जो किए थे वो देख लेते हैं। जैसे 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज अपनाया गया। मई उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता स्थापित हो गई थी। और 24 जनवरी 1950 को तीन काम हुए थे, राष्ट्रगान को अपनाया गया, राष्ट्रगीत को अपनाया गया और डॉक्टर राजेंद्र राजेंद्र प्रसाद जी का प्रथम राष्ट्रपति के रूप में चुनाव हुआ था। तो पहली निर्वाचित संसद संसद कब बनी थी? तो दोनों सदनों के साथ ये आई थी मई उन्नीस सौ बावन में, 1952 में अस्तित्व में आई थी, ठीक है। और इससे पहले तक कैसे शासन चल रहा था? तो जो हमारी संविधान सभा थी तो वो एक विधायिका के रूप में भी कार्य कर रही थी, यानी संसद के रूप में भी वो कार्य वहां पे तब तक वही कर रही थी संविधान सभा, जब तक कि इलेक्शन नहीं हुए 1952 में, जब ये गठित नहीं हुई संसद। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है इसमें। अब इसमें थोड़ा सा पिछले भागों में रह गई थी कुछ चीज़ें, उनको देख लेते हैं हम लोग। जो पहला पार्ट था हमारे, उसमें कुछ फैक्ट थे ऐसे जो कि पूछे जा सकते हैं। 1861 का अधिनियम, इसमें कुछ चीज़ें स्पेशल हैं वो देख लीजिए। इसी के द्वारा भारत सरकार की जो मंत्रिमंडलीय व्यवस्था है, जो आज आप मंत्रिमंडलीय व्यवस्था देखते हैं, इसकी नींव कब पड़ी थी? 1861 के अधिनियम में। और अठारह सौ बासठ में लॉर्ड कैनिंग ने तीन भारतीयों को विधान परिषद में भी मनोनीत किया था। नाम क्या था? बनारस के एक राजा थे और पटियाला के महाराजा और सर दिनकर राव। तो इनको पूछ सकता है कभी भी एग्जाम में। लॉर्ड कैनिंग ने भारतीय शासन में पहली बार संविभागीय जो प्रणाली थी, यानी पोर्टफोलियो सिस्टम था, एक तरीके से डिपार्टमेंट प्रक्रिया जो थी वो किसने शुरू की थी? तो लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में शुरू हुई थी ये। नेक्स्ट देखते हैं 1909 की नौका अधिनियम में कुछ चीज़ें हमारी छूट गई थी, जैसे सत्येंद्र सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, ये वॉइसरॉय की जो कार्यकारिणी परिषद थी उसमें नियुक्त होने वाले प्रथम भारतीय थे, विधि सदस्य के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया था। तो ये महत्वपूर्ण फैक्ट है पीटी के लिए। और सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक किसको बोला जाता है? लॉर्ड मिंटो को, ठीक है ना। जो मॉर्ले मिंटो सुधार आया था, इसे मॉर्ले मिंटो सुधार भी बोला जाता है 1909 के अधिनियम को। तो ये मिंटो के दिमाग की ही उपज थी कि सांप्रदायिक निर्वाचन किया जाए और इसके जनक के रूप में किसे जाना जाता है? लॉर्ड मिंटो को। 1919 का अधिनियम देख लेते हैं, इसमें छूटे हुए पॉइंट। पहली बार केंद्रीय बजट को राज्य बजट से अलग किया गया। इसमें पहली बार भारत में महिलाओं को मत देने का अधिकार दिया गया। ये क्वेश्चन आपका बन सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप बताइए, पहली बार महिलाओं को मत देने का अधिकार किस अधिनियम के तहत मिला? तो 1919 के अधिनियम के तहत। और प्रांतों में द्वैध शासन के जनक किसको बोला जाता है? लियोनेल कर्टिस को बोला जाता है। इन्हों इन, इन्हीं के दिमाग की उपज थी कि प्रांतों में द्वैध शासन स्थापित किया जाए। द्वैध शासन के जनक लियोनेल कर्टिस। और इसी अधिनियम की समीक्षा के लिए हर दस वर्ष के बाद एक वैधानिक आयोग का गठन करने की भी व्यवस्था की गई इसमें, जिसका गठन हुआ फिर साइमन कमीशन के रूप में, जो कि सात सदस्यीय था। 1927 में गठन हुआ। कहीं कहीं ये डेट जो है 1928 भी मिलती है कई जगह पे। तो 1930 में इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी। साइमन कमीशन पे जो नारे दिए गए थे कि साइमन गो बैक, क्यों क्यों ऐसा हुआ था? क्योंकि इसमें जो एक भी भारतीय को शामिल नहीं किया गया था सा, साइमन कमीशन में, इसलिए इसका विरोध हुआ था बहुत बड़े लेवल पे। और लाल लाला लाजपत राय के ऊपर लाठियां भी बरसाई गई, तो इसी से संबंधित था वो। तो ये था हमारा पूरा ये सेकंड पार्ट। तो इसमें हमारा इतना ही है। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर दीजिए और जो लोग जुड़ना चाहते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you, thank you so much.